राधे राधे, जय श्री कृष्णा। Kahani sangrah में हमारे सभी श्रोताओं का हार्दिक स्वागत है। भक्तों, तमाम कोशिशों के बाद भी भाग्य साथ नहीं दे रहा। पैसा इस दरवाजे से आकर दूसरे दरवाजे से निकल जाता है। परेशानी खत्म होने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा। हर तरफ मायूसी ही मायूसी नजर आती है। भगवान से विश्वास उठ गया है, काम में मन नहीं लगता। जिस प्रकार रात के बाद उजाली सुबह अवश्य ही आती है, उसी प्रकार प्रत्येक मनुष्य के जीवन में सुख और दुख अवश्य ही आते हैं। इससे विचलित होने की बजाय हमें इनसे निकलने का मार्ग ढूंढना चाहिए। आज हम इन्हीं समस्याओं से छुटकारा दिलाने वाली कुछ बातें इस वीडियो में बताने वाले हैं, जिन्हें अपनाकर आप अपने भाग्य को प्रबल कर समस्याओं से निजात पा सकते हैं। वो कौन से उपाय हैं यह जानने से पूर्व यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर एंड लाइक अवश्य करें। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। भक्तों, कुछ उपाय औषधि की तरह होते हैं। यदि आपने सही प्रकार से इनका पालन कर लिया तो आपके जीवन में चली आ रही परेशानी उसी प्रकार खत्म हो जाएंगी जिस प्रकार डॉक्टर के परामर्श से असाध्य रोग भी जड़ से खत्म हो जाता है। हमारे शास्त्रों के अनुसार भाग्य कर्म के द्वारा आप बदल सकते हैं। यह उपाय शास्त्रों में वर्णित है, परंतु कर्म तो स्वयं आपको ही करना पड़ेगा। भक्तों, आपके जीवन में अत्यधिक परेशानी के कारण आपका आत्मबल कमजोर हो गया है, तो इस आत्मबल को बनाए रखने के लिए नित्य सुबह उठकर उगते हुए सूर्य को मीठा जल अर्पित करें, क्योंकि सूर्य आत्मा का कारक होता है। जिस प्रकार किसी व्यक्ति के शरीर को आत्मा जब छोड़ देती है तो वह शरीर निर्जीव हो जाता है, उसी प्रकार यदि आपकी कुंडली में सूर्य कमजोर है तो आपका आत्मबल अवश्य ही कमजोर होगा। इसलिए सूर्य को मात्र एक लोटा नित्य मीठा जल चढ़ाने से मन मस्तक ठीक प्रकार से कार्य करेगा, क्योंकि जब इंसान का दिमाग सभी प्रकार से कार्य ठीक ढंग से करेगा तो वह मुश्किल से मुश्किल परिस्थिति से निकलकर मंजिल को स्वतः ही प्राप्त कर लेगा। इसलिए इस बिना पैसे खर्च किए गए इस सरल से उपाय को यदि आप छह महीने भी कर लिया तो आपको इसका परिणाम खुद ही दिखने लगेगा। दूसरा उपाय है महादेव की उपासना। अब आप ये मत सोचना कि शिव की उपासना तो हम रोज करते हैं, परंतु हमारे जीवन में ज्यों की तो परेशानी बनी हुई है। भक्तों, सच्चे मन से भगवान की उपासना से अवश्य ही आप अपनी किस्मत बदल सकते हैं। इसका उदाहरण मैं आपको यहाँ दे रही हूँ। मृकंड ऋषि भगवान शिव के परम उपासक थे। उनके भाग्य में संतान सुख न होने पर भी उन्होंने भगवान शिव की कठोर तपस्या कर भगवान भोलेनाथ से पुत्र प्राप्ति का वरदान प्राप्त किया। परंतु भगवान शिव ऋषि से बोले, हे ऋषिवर, यद्यप आपके भाग्य में संतान सुख नहीं है, फिर भी मैं तुम्हारी तपस्या से प्रसन्न हो आपको एक पुत्र प्रदान कर रहा हूँ। यह आपको हर्ष और सुख दोनों देगा। यह अल्प आयु का होगा। भगवान के आशीर्वाद से पुत्र प्राप्त करके ऋषि को कोई हर्ष न हुआ, क्योंकि वे जानते थे यह बालक अल्प आयु वाला है। जब मृकंड ऋषि का पुत्र मार्कंडेय बड़ा हुआ तो उसने अपने माता पिता को दुखी देख इसका कारण पूछा तो ऋषि ने समस्त बातें अपने पुत्र मार्कंडेय को बताई। मार्कंडेय अपने पिता से बोले, अब आप शोक को त्याग दें, जिसने जीवन दिया है वही दीर्घ आयु भी प्रदान करेंगे। यह कहकर वह भगवान शिव के महामृत्युंजय मंत्र का जाप कर उनकी कठिन साधना करते हैं। भगवान शिव प्रसन्न होकर उन्हें चिरंजीवी होने का वरदान देते हैं। भक्तों, भगवान भोलेनाथ हैं ही ऐसे जो असंभव को भी संभव कर सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि हमने तो भगवान शिव के सोलह सोमवार आदि व्रत भी किए, फिर भी हमारे दुख दूर नहीं हुए। तो सुनिए, आपकी पूजा में कहीं ना कहीं कोई त्रुटि अवश्य ही रही होगी। भक्तों, परेशानी जितनी बड़ी होती है, पूजा भी उतनी ही ज्यादा करनी होती है। भक्तों, हमें अपने अगले पिछले जन्मों के कर्म का फल इस जन्म में ही भोगना पड़ता है, क्योंकि हमारा जन्म ही कर्मों के फलों को भोगने के लिए होता है। इसलिए यदि सोमवार व्रत को रख कर आपकी परेशानी का अंत नहीं हुआ तो ये सोचिए कि हमारे पिछले जन्म के पाप लंबे हैं, इसलिए आपको भगवान शिव की साधना भी लंबी करनी होगी, तभी आपकी परेशानी दूर होगी। एक बात और है, जब भगवान अपने भक्त की परेशानी दूर करते हैं, उससे पहले वह उसके धैर्य की परीक्षा लेने के लिए उसे कष्ट पर कष्ट अवश्य ही देते हैं। जिस प्रकार काली रात के बाद उजाली सुबह अवश्य होती है, उसी प्रकार गहन कष्टों के बाद सुखमय जीवन की शुरुआत अवश्य ही होती है, इसमें तनिक भी संशय नहीं है। इसलिए लोगों पर परेशानी आई, महीने चार महीने पूजा की, फिर सोचने लगते हैं कि अरे हमें पूजा करते इतना समय हो गया, लेकिन हमें पूजा पाठ से कुछ भी नहीं लाभ मिला, और वह इस बीच पूजा पाठ बीच में ही छोड़ देते हैं। अर्थात मंजिल के बिल्कुल करीब आकर आपने अपना रास्ता बदल दिया। इस प्रकार आप कभी भी मंजिल को प्राप्त नहीं कर सकते। इसलिए धैर्य धारण करें, मन में संकल्प रखें और यह दृढ़ संकल्प सूर्य उपासना से ही आपके अंदर आएगा। इसलिए मन से भ्रम को निकालें, अलग-अलग देवी देवताओं के चक्कर में न पड़कर भगवान शिव की साधना में लीन रहें। भगवान भोलेनाथ के दर से कभी भी कोई खाली हाथ नहीं लौटता। इसलिए दर दर भटकने से अच्छा है भगवान शिव की चौखट पर नित्य प्रभु को शीश झुकाकर उन्हें वर देने के लिए मजबूर करें। यदि आप शारीरिक रूप से असाध्य है, पूजा पाठ नहीं कर सकते, मंदिर नहीं जा सकते, तो आप मनसा पूजा कर प्रभु से अपने कष्टों के निवारण के लिए प्रार्थना कर सकते हैं। मनसा पूजा का भी वही फल प्राप्त होता है जो मंदिर जाने से मिलता है। मनसा पूजा वह पूजा होती है, आप अपने हृदय में प्रभु को स्थापित कर उन्हें धूप दीप फल फूल चढ़ाएं और आरती करें। इसके लिए आपको सोचना होगा, मैं तो साक्षात मंदिर में जाकर प्रभु की खुद भोग लगाकर उनकी आरती कर रहा हूँ। यही सोचना मात्र ही मनसा पूजा होती है, क्योंकि यदि भाग्य बदलने की शक्ति देवादिदेव महादेव में है तो अवश्य ही महीने, छह महीने, साल, दो साल में आपका भाग्य अवश्य ही बदलेगा। तीसरी, पीपल पूजा करने से हमारे शास्त्रों में पीपल को देव वृक्ष की संज्ञा दी गई है। भगवान श्री कृष्ण ने गीता में अर्जुन को उपदेश देते हुए कहा है, वृक्षों में मैं पीपल हूँ, अर्थात ये वृक्ष विष्णु स्वरूप होता है। हमारे स्कंद पुराण के अनुसार इस देव वृक्ष पर देवताओं सहित हमारे सभी पितरों का वास होता है। इसलिए यदि आप कामकाजी हैं, रोज पीपल नहीं सींच सकते तो शनिवार को इस देव वृक्ष के नीचे एक दीपक जलाकर इसकी जड़ में मीठा जल अवश्य ही अर्पित करें और इसकी पांच परिक्रमा अवश्य ही लगाएं। ऐसा करने से सभी ग्रह आपके अनुकूल हो, आपको अपने पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होगा। लेकिन ये नियम आपको छोड़ना नहीं है, लगातार करते रहना है। यह छोड़ दिया तो आपकी समस्या ज्यों की त्यों बनी रहेगी। जिस प्रकार चार जगह थोड़ा-थोड़ा कुआं खोदने से अच्छा है कि एक ही जगह खोदते जाओ, अवश्य आपको जल की प्राप्ति होगी, न कि चार कुएं थोड़े-थोड़े खोदो और छोड़ दो, यहाँ पानी नहीं है। इस प्रकार अनेकों देवी देवों की दो दो चार चार महीने पूजा करने से अच्छा है भगवान शिव की पूजा मन ध्यान विश्वास के साथ करोगे तो निश्चय ही आपके जीवन की परेशानियों का अंत हो जाएगा। तो भक्तों, आप भी देवादिदेव महादेव की उपासना कर अपने सभी कष्टों को दूर कर सकते हो। याद रखिए, जहाँ विश्वास है वहीं जीत है। आप आपके परिवार पर सदा महादेव की कृपा दृष्टि बनी रहे, इसी शुभकामना के साथ आज की वीडियो को हम यहीं विश्राम देते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।